नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with Suman Rathore पे। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ गोभी मटर की ये बहुत ही ज़्यादा चटपटी और मसालेदार सब्जी की रेसिपी, जिसे मैंने बिल्कुल नए तरीके से बनाया है और ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि आपका मन करेगा इसे बार बार बना के खाने का। gobhi matar ki sabji हम सभी की फेवरेट होती है, खास करके हमारे बच्चों की। तो एक बार इस रेसिपी को आप मेरे तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। gobhi matar ki sabji बनाने के लिए मैंने प्लेट में ले ली है 600 ग्राम फूल गोभी। इसे मैंने काटने के बाद अच्छे से दो तीन बार पानी से धो लिया है और आप देख सकते हैं इस तरह से बड़े बड़े टुकड़ों में मैंने इसे काटा है। ज़्यादा छोटे टुकड़े नहीं करने हैं, यानी कि जो गोभी के फूल हैं वो आपको थोड़े बड़े रखने हैं, बहुत ज़्यादा छोटे आपको नहीं काटने हैं। अब हम एक बर्तन में लेंगे गर्म पानी। तो इस कढ़ाई में मैंने एक लीटर पानी को अच्छे से गर्म कर लिया है। अभी गैस ऑन है। इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक और आधा नींबू का रस डाल देंगे इसी के साथ। अब इसमें डाल देंगे हम गोभी, यानी कि गोभी के जो सारे फूल हैं वो आपको गर्म पानी में डाल देने हैं। अब एक चम्मच की मदद से इस गोभी को हम पानी में डुबो देंगे। अब आपको क्या करना है, हाई फ्लेम पर गोभी को पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। पाँच मिनट से ज़्यादा इसे बिल्कुल भी बॉईल नहीं करना है आपको, इस बात का आप ध्यान रखें, केवल पाँच मिनट। तो देखिए गोभी को मैंने पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पे बॉईल कर लिया है। अभी ये फिफ्टी परसेंट तक कुक हो गई है। तो गैस को बंद कर दें और गोभी को निकाल लें। तो झारे की मदद से मैं इसे निकाल रही हूँ ताकि इसका जितना भी एक्सेस पानी है वो निकल जाए और इसे ज़्यादा देर गर्म पानी में भी नहीं रखना है। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें डालेंगे एक चौथाई कप सरसों का तेल। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है, तो कोशिश करें आप भी यही लें। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम डाल देंगे गोभी के सारे फूल। तो एक एक करके आपको ये सारे फूल तेल के अंदर डाल देने हैं। तो मैंने सारे फूल इसमें डाल दिए हैं। अब हम मीडियम फ्लेम पर गोभी को लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने से एक तो इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। दूसरा, जो गोभी के फूल हैं ये बिखरते नहीं हैं, यानी कि कई बार क्या होता है जब गोभी ज़्यादा पक जाती है तो फूल टूटने लगते हैं, बिखरने लगते हैं। ऐसा नहीं होगा इसको फ्राई करने से, ये फूल दिखने में भी वैसे ही रहेंगे और पक भी जाएंगे। तो इसे आपको इस तरह से चलाते हुए तब तक फ्राई करना है जब तक कि इनका कलर हल्का सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो अब आप देख सकते हैं गोभी मैंने अच्छे से भुन ली है, हल्का सा इसमें कलर भी आ चुका है। तो बस इसे इतना ही भुनेंगे। अब गैस को बंद कर दें और इस गोभी को एक बर्तन में निकाल लें।
अब जो तेल बच गया है गोभी को भुनने के बाद, इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और जीरे को थोड़ा सा पका लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे प्याज का पेस्ट। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को मिक्सी में पीस करके लिया है, ये डाल देंगे। अब प्याज के पेस्ट को इस तरह से चलाते हुए मिक्स करेंगे और अब आपको इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर पकाना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो अब आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से पक गए हैं, ब्राउन हो गए हैं। तो इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे बारीक कुटा हुआ अदरक और लहसुन। तो दो बड़े चम्मच आपको अदरक लहसुन को कूट करके लेना है, ये बहुत ही अच्छा लगता है इसके अंदर। इसी के साथ इसमें डाल देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब अदरक लहसुन और हरी मिर्च को हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो अब आप देखिए अदरक लहसुन और हरी मिर्च प्याज के साथ पक गए हैं, बढ़िया सा इसमें कलर आ गया है। तो अब इसमें डालेंगे टमाटो प्योरी। तो मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर को मिक्सी में पीस करके लिया है, ये डाल देंगे। अब टमाटर के पेस्ट को भी बाकी सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा बड़ा चम्मच ही नमक डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। अब इन सारे मसालों को आप टमाटर के पेस्ट के अंदर अच्छे से मिक्स कर दें। तो इसे मिक्स कर लिया है मैंने। अब इसके ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे। ढक्कन लगा करके लो फ्लेम पर मसाले को लगभग तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। तो चार मिनट हो गई है। अब आप देखिए मसाला हमारा अच्छे से पक गया है और एकदम गाढ़ा भी हो गया है। तो इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे दही। तो दो बड़े चम्मच मैं इसमें फ्रेश दही डाल रही हूँ, आपको खट्टा दही नहीं लेना है। दही को मसाले के साथ मिक्स करेंगे और मसाले को दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो दही के साथ मैंने मसाले को दो मिनट के लिए पका लिया है, बहुत ही अच्छे से पक गया है। तो अब इसमें डालेंगे हम मटर। तो कटोरी में मैंने आधा कप मटर लिए हैं। वज़न से देखें तो ये डेढ़ सौ ग्राम मटर है। मटर को मसाले के साथ मिक्स करेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे पानी। तो एक कप भर के मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ, ये पूरा ढाई सौ एम एल पानी है। अब पानी को और मटर को अच्छे से आप मसालों के साथ मिक्स कर लें। अब हम इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे और लो फ्लेम पर इसे तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तीन मिनट हो गई है तो जो हमारे मटर हैं ये 50% तक कुक हो गए हैं। तो इस टाइम पे हम इसमें डाल देंगे फ्राई करी हुई गोभी। तो इस सारे गोभी के फूल आपको इसमें डालने हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच क्रश करी हुई कसूरी मेथी, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा सब्ज़ी के अंदर। अब कसूरी मेथी और गोभी को आप मसालों के अंदर अच्छे से मिक्स कर लें।
तो इसे मैंने अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे और लो फ्लेम पर सब्ज़ी को लगभग छः से सात मिनट के लिए पकने देंगे। तो सात मिनट हो गई है। अब आप देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ये सब्ज़ी, बहुत ही अच्छा कलर आया है और गोभी और मटर अच्छे से पक गए हैं। तो आखिर में थोड़ा सा हरा धनिया डाल दें और इसे भी कर दें अच्छे से मिक्स। तो ये लीजिए दोस्तों, गोभी मटर की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया बनी है। एक बार इस सब्ज़ी को आप मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी, खास करके आपके बच्चों को। तो दोस्तों अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।